नमस्कार, NEXT9NEWS देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। इन दिनों social media पर पाकिस्तान से अचानक लौटी अंजू काफी ज्यादा सुर्खियां बटोरती हुई नजर आ रही है। social media पर अंजू को लेकर कई तरह के दावे भी किए जा रहे हैं और इन्हीं में से एक दावा है अंजू की तीसरी प्रेगनेंसी। दरअसल आपको बता दें कि social media पर लगातार आ रही खबरों में ये दावा किया जा रहा है कि क्या अंजू फिर से मां बनने वाली है। हालांकि ये जो तमाम दावे हैं वो सिर्फ और सिर्फ social media तक ही सीमित है, लेकिन यहाँ पर अगर अंजू की बात की जाए तो इन दिनों वे अपने पहले पति अरविंद को लेकर भी काफी ज्यादा चर्चा में है। दरअसल आपको बता दें कि जब अचानक 29 जुलाई को अंजू अपने परिवार को राजस्थान में छोड़कर पाकिस्तान चली गई थी तो नाराज पति ने अंजू से सारे रिश्ते तोड़ दिए और साथ ही पाकिस्तान में जो अंजू के पति हैं यानी कि nasrullah और अंजू के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। और जब 29 नवंबर को अचानक से अंजू भारत लौटती है तो इस एफआईआर पर काम करते हुए पुलिस अंजू से पूछताछ करती है और इस घंटों की पूछताछ में अंजू से कई बड़े सवाल पूछे जाते हैं कि आखिरकार अंजू अचानक से भारत क्यों लौटी है, पाकिस्तान जाने के पीछे की वजह क्या थी, दूसरी शादी के पीछे की सच्चाई क्या थी और इन तमाम सवालों को लेकर अंजू जवाब भी देती हुई नजर आई। और यहां पर देखने के लिए मिलता है कि अंजू अपने जवाबों में कहती है कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों से मिलने आई है और मुलाकात के बाद वापस लौट जाएगी। लेकिन बच्चों संग हुई मुलाकात को 6 दिन से ज्यादा हो चुके हैं, लेकिन अभी तक अंजू वापस लौटने का नाम नहीं ले रही। जिसके बाद social media पर यह भी दावे किए जा रहे हैं कि शायद अब अंजू पाकिस्तान लौटना नहीं चाहती है और फिर से वो अपने बच्चों के साथ रहना चाहती है। वहीं आपको बता दें कि पुलिस पूछताछ में अंजू को लेकर उसके पहले पति अरविंद ने यह बयान दिया है कि अगर उसके बच्चे चाहेंगे तो वे अंजू के साथ एक बार फिर से अपनी शादी को मौका देने के लिए तैयार है। ऐसे में तमाम सवाल लगातार अब ये उठने लगे हैं कि क्या अंजू अब भारत में ही रहना चाहती है। यहाँ पर आपको याद दिलाना चाहते हैं कि अंजू जब पाकिस्तान गई थी तो वहां से अंजू ने अपने कई वीडियो जारी किए जिसमें कि उसने पाकिस्तान जाने की वजह बताई, दूसरी शादी की सच्चाई बताई, पहली शादी, शादी को क्यों तोड़ा इसे लेकर भी सच बताती हुई नजर आई और साथ ही एक वीडियो में अंजू ने यह भी बताया था कि पाकिस्तान आना उसकी सबसे बड़ी गलती थी। हालांकि बाद में उस बात से अंजू मुकरती हुई भी नजर आई, लेकिन अब जो कि अंजू वापस लौट आई है भारत, तो ये तमाम जो खबरें हैं वो अब फिर से चर्चा में आती हुई नजर आ रही हैं और कहा जा रहा है कि शायद anjunasrullah के साथ अपनी शादीशुदा जिंदगी में खुश नहीं थी और अब भारत लौटने के बाद वो अपने बच्चों को छोड़कर नहीं जाना चाहती। हालांकि तमाम खबरें अभी भी social media पर आ रही हैं, देखने के लिए मिल रहा है कि अंजू को लेकर कई तरह के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन अभी फिलहाल इन तमाम दावों को लेकर ना तो अंजू ने अपनी चुप्पी तोड़ी है और ना ही उसके परिवार के किसी भी सदस्य ने। ऐसे में देखना काफी अहम होगा कि क्या वाकई में कुछ समय की मोहलत पर भारत लौटी अंजू अब भारत में ही रह जाएगी और इसे लेकर पाकिस्तान में रह रहे अंजू के पति nasrullah का आखिरकार क्या रुख रहेगा, देखना काफी अहम होगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।